Hey guys welcome back, मैं हूं Ishan. I hope you all are good and fine. तो फाइनली आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं ऐसी कुछ गलती जो आप बोर्ड से पहले कर देते हो, इसलिए आपके बोर्ड में मार्क्स अच्छे नहीं आते और आपके बोर्ड में मार्क्स काफ़ी हद तक कट जाते हैं। अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो के एंड तक आपको लगा अरे यार ये तो बहुत छोटी मिस्टेक है, क्या हम इस मिस्टेक को करते आ रहे हैं जब से हमारे एग्जाम हो रहे हैं और हमारे इसी वजह से एग्जाम में मार्क्स कट रहे हैं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी लेकर आ रहा है Unacademy Combat 14 तारीख को 11 बजे। इसमें क्या होगा, आपको मैथ और साइंस के लिए टेस्ट देना पड़ेगा और सिर्फ आप ही नहीं, आपके जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे और वहाँ पे आप लीडर बोर्ड भी देख सकते हो कि आप कहाँ स्टैंड करें और ऐसी कुछ गलती आप अगर वहाँ पर करोगे तो वहाँ आप अपने आप को सुधार कर बोर्ड में अच्छे मार्क्स लेकर आ सकते हो। तो आप मेरा ishan12 ये Promocode यूज़ कर सकते हो, आप इसको फ्री में भी दे सकते हो और आप मेरा Promocode यूज़ करके आप कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन पे 10% का ऑफ आ सकता है आपका। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वहाँ कर, वहाँ जाकर enroll करिए। तो गाइस अपने टॉपिक पर आते हैं। कुछ ऐसी गलतियां जो आप बोर्ड के दौरान करते हो। सबसे बड़ी गलती बिल्कुल सोच की। कैसे, देखो सोच की गलती बता दूं मैं कैसे करते हो आप, ठीक है। ये प्री बोर्ड मार्क्स, ठीक है। अब मैं, अब मैं आपको बताऊं कि ये गलती पता है बहुत ही छोटी सी है पर ये मेंटल, मेंटल वाली है। पता है कैसे, प्री बोर्ड में किसी के बच्चे के आ गए 40%, ठीक है, किसी के आ गए 90%। तो ये जो 40% वाला बच्चा है ये कहीं ना कहीं ये सोच रहा होगा कि अब तो मेरे बोर्ड में भी 40% ही आएंगे या 30 आ जाएंगे या 50 आ जाएंगे, मतलब इसके अराउंड ही आएंगे। उसने यहाँ पे ये 40% जैसे प्री बोर्ड में देखे, मेंटली डिस्टर्ब हो गया, सोचा बिल्कुल डीमोटिव हो गया और क्या सोचा कि भैया अब तो मैं बोर्ड में कर ही नहीं पाऊंगा। सबसे बड़ी गलती है कि प्री बोर्ड के नंबर को लेकर बैठ गए कि भैया प्री बोर्ड में नंबर ऐसे आए हैं, बोर्ड में तो इससे भी खराब आने वाला है। सबसे बड़ी गलती है कि प्री बोर्ड के मार्क्स को लेकर बैठ गए और देखा कि भैया बोर्ड में तो अब अच्छे नंबर नहीं आने। पहले तो ये वाली गलती सुधारनी पड़ेगी, प्री बोर्ड वाली, ठीक है। प्री बोर्ड में कितने नंबर आए उससे कोई मैटर नहीं। अरे मैं हमेशा से बात कहता हूँ कि इस प्री बोर्ड का और इस बोर्ड से जो मेन बोर्ड होंगे आपके, इसके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। इनफैक्ट पेपर भी काफ़ी ज़्यादा टफ आता है प्री बोर्ड का, इसलिए बच्चों के 40% आते हैं। बोर्ड जो अपना लेटेस्ट सैम्पल पेपर निकालता है, आप देख लेना प्री बोर्ड या सॉरी बोर्ड से हमेशा टफ ही मिलेगा, क्योंकि बोर्ड भी चाहता है कि बच्चों को थोड़ा ये डर महसूस हो रहा है कि यार तैयारी नहीं अभी और कर ले, तो जितना ज़्यादा आप पढ़ोगे उतना ज़्यादा आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। इसीलिए स्कूल वाले प्री बोर्ड में टफ पेपर बनाते हैं, बहुत टफ, बहुत टफ पेपर बनाते हैं। इसलिए तो आपको क्या करना है, इस प्री बोर्ड के मार्क्स को लेकर बिल्कुल भी मायूसी मत चाहिए, डिप्रेशन में मत आइए। मैंने ऐसे बच्चों को देखा है 40 वाले भी 90 स्कोर करके लाए हैं, क्योंकि प्री बोर्ड के दौरान क्या होता है, एक तरीके का पहला पेपर होता है टेंथ वालों के लिए, जो बोर्ड वाली फीलिंग दे देता है, तुरंत बच्चे डर जाते हैं, एनएक्साइटी की वजह से भी उनके 10-12 नंबर कहीं ना कहीं छोटे मोटे कट जाते हैं, ठीक है। सबसे बड़ी बात तो ये थी। दूसरी बात है नोट्स की, ठीक है। अब नोट्स की क्या बात है, नोट्स की बात यह है कि एंड टाइम पर भागेंगे नोट्स लेने भैया, कभी दूसरे भैया, कभी तीसरे भैया के, कभी चौथे भैया के, कभी अपने साइड वाले से मांगे, मोहल्ले में भी मांगते फिरते हैं, जैसे वो नहीं मांगते हैं लोग बाग, आ, मतलब वो आता है कि भैया कहीं जागरण हो रहा तो चंदा दे दो, ऐसे नोट्स मांगते फिरते हैं बोर्ड वाले बच्चे। जो नोट्स मांगेगा भैया उसके कभी अच्छे नंबर नहीं आने, क्योंकि उसने कभी नोट्स बनाए नहीं है। जिसने अच्छे नोट्स बनाए हैं वो आगे जाके उन नोट्स को पढ़ के अच्छे नंबर ला देगा। नोट्स बनाते भी हैं कुछ, पर किसी को एंड टाइम पर नोट्स मांगने की आदत होगी बिल्कुल, जैसे वो मांगते हैं जागरण के लिए चंदा मांगने लगे, ऐसे नोट्स मांगते फिरते हैं। तो नोट्स अच्छे बनाओ, ठीक है, शुरुआत से बनाते चलो, शॉर्ट नोट्स बनाओ, जितने अच्छे नोट्स होंगे उतना आप एग्जाम में उनको अच्छे से रिवाइज करोगे, और भैया जितना अच्छा रिवाइज होगा उतने ही बढ़िया बोर्ड में मार्क्स आएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको अच्छी करनी पड़ेगी, सुधारनी पड़ेगी बोर्ड में अच्छे मार्क्स लाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नोट्स हो गया, प्री बोर्ड हो गया। कुछ बच्चे क्या करते हैं, सबसे बड़ी गलती बोर्ड से पहले टॉपर को फ़ोन मिला देंगे, भैया हेलो, हाँ भाई कितना हुआ, भाई अभी तो मेरा चल रहा है पर मेरा मैथ पूरा कंप्लीट हो गया है और साइंस भी पूरा कंप्लीट हो गया, एनसीईआरटी वगैरह सब कर लिया है। इतना सुनते ही डिप्रेशन आ जाएगा कि भैया इसके तो एनसीईआरटी भी खत्म हो गई और वही मैथ भी साइंस की सब हो गया, मेरा तो कुछ नहीं हुआ। जिसने अपने टॉपर को फ़ोन मिला दिया वो डिप्रेशन में आना है, आना है बिल्कुल। इसलिए किसी को फ़ोन मत मिलाओ, अपनी नज़र में तुम ये मान के चलो कि तुम टॉपर हो, ठीक है। अगर ये मान के चलोगे ना तो इस देखो साइकोलॉजी की चीज़ की बहुत बड़ी चीज़ रहती है, ठीक है। अगर आप ये मान के चलोगे अरे ये तो मेरे से ऐसी है, तो उसी तरीके का ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा। अब आप हर जगह मान के चलोगे अरे तो मुझसे इतना पढ़ने में ब्रिलियंट है, ये तो ये है, मैं तो बिल्कुल ही नहीं, तो कहीं ना कहीं दिमाग भी ये कहता है कि यार सच में तू बिल्कुल गोबर ही है सच में, ठीक है। तो टॉपर को कभी फ़ोन मत मिलाना। तो एक ही पॉइंट हुआ मेरी तरफ से। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखो एग्जाम से पहले एक सबसे बड़ी दिक्कत है भैया, उस दिन बन जाएंगे बिल्कुल पढ़ाकू, बिल्कुल अंदर सोया हुआ टॉपर जाग जाएगा, पूरी रात पढ़ेगा एग्जाम से पहले। मम्मी कह रही भैया खाना खा ले, खाना भी छोड़ दिया, अपना पढ़ने में लग रहा। जो ऐसा करेगा जिसकी नींद पूरी अच्छी नहीं होगी वो अच्छा नहीं लिख पाएगा बोर्ड एग्जाम में। ये चीज़ें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। अच्छे से नहीं सोएगा वो रिलैक्स नहीं होगा, और रिलैक्स नहीं होगा तो बोर्ड एग्जाम में आप अपनी परफॉर्मेंस वो नहीं दे पाएंगे जो आप एक्चुअली अपनी परफॉर्मेंस देते आ रहे हैं। और एग्जाम में अगर आप 90 स्कोर कर रहे हैं तो आपको एक अच्छी नींद लेनी है, एक फ्रेश फील कराना है खुद को कि जिससे आप बोर्ड एग्जाम में जितना आपने पूरे साल पढ़ा है वो फटाफट याद आता रहे कि हाँ अब तो ये भी हो रहा है, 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 तो सारी चीज़ें याद आती चलेंगी। तो एक स्लीप ज़रूर अच्छी लें, अच्छा खाएँ, टॉपर में फ़ोन ना करें बिल्कुल भी, ठीक है। प्री बोर्ड के मार्क्स को डिप्रेशन में ना लाएँ, ठीक है। और अच्छा सा एक मोटिवेशन रखें, खुद में एक माइंडसेट बनाए कि हाँ मैं स्कोर कर लूँगा सारी चीज़ें।
एक यार आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। इंसान एक ऐसी चीज़ है जिस जि, भगवान ने जिसे बिल्कुल एक अल्ट्रा वाला माइंड दिया है, जो सोच सकता है उसी टाइम पर अपना decision making decision making capability हम ह्यूमन बीइंग्स में बहुत अच्छी है। तो आपको ऐसी कैपेबिलिटी करके रखनी है, अपने आप को भरोसा रखना है कि हाँ आप स्कोर कर सकते हो बोर्ड में। कुछ गलतियाँ अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो आप डेफिनेटली अच्छे मार्क्स स्कोर करोगे। मैं तो यही आशा करता हूँ कि आपके लिए जितना ज़्यादा वीडियो ला सकूँ, मैं डेली लाता हूँ, आपके थोड़े से सपोर्ट की ज़रूरत है। और यार इस वीडियो पे कम से कम वन के लाइक तो करवाओ, और बहुत जल्द फिफ्टी के सब्सक्राइबर भी होने वाले हैं, तो मज़ा आ रहा है, बड़ा एक्साइटेड सा फील कर रहा हूँ मैं। तो चलिए guys, thank you so much, bye, take care, good bye.